आज हम बड़े शौक से देश में आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। लोग अपने घरों पर तिरंगे झंडे लगा रहे हैं, रैलियां निकाल रहे हैं, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में अगस्त महीने का वह मंजर याद करिए जब लाखों हिंदुस्तानियों को कत्ल किया जा रहा था, हजारों मासूम बच्चियों और औरतों का सामूहिक बलात्कार हो रहा था। अपने निजी मुनाफे के लिए सियासत करने वालों ने Hindustan को तीन टुकड़ों में बांट दिया था और लाखों बेगुनाह हिंदुस्तानियों के जिस्मों के टुकड़े कर दिए गए। Hindustan के नेताओं की लापरवाही का आलम यह था कि Hindustan को बांटने का अधिकार उस अंग्रेज वकील को दे दिया गया था जिसे Hindustan का नक्शा भी नहीं पता था, जिसे यह भी नहीं पता था कि भारत और पाकिस्तान के बीच बंटवारा कैसे करना है, जिन जनपदों को बांटना है उनका नक्शा और उनकी आबादी क्या है, कहाँ कितने हिंदू रहते हैं, कहाँ कितने मुसलमान रहते हैं। और सबसे बड़ी बात कि भारत को चंद दिनों में लापरवाही के साथ बांटने वाला Cyril Radcliffe Mohammad Ali Jinnah का पुराना दोस्त था। दोनों ने ब्रिटेन में पढ़ाई की थी, इसलिए भारत के विभाजन के दौरान जिन्ना के मनचाहे तरीके से लाहौर समेत कई हिंदू सिख बहुल इलाकों को पाकिस्तान में शामिल करवा दिया जो Hindustan में शामिल होने वाले थे। लाहौर में बड़ी संख्या में हिंदू और सिख परिवार रहते थे। वहां का व्यापार हिंदुओं के हाथों में था। लाहौर के हिंदुओं को यह बताया गया था कि उन्हें भारत में शामिल किया जाएगा, इसलिए वे अंतिम समय तक लाहौर में रुके थे और बिल्कुल अंतिम पलों में रेडक्लिफ ने फैसला बदल दिया। लाहौर पर पाकिस्तानियों का कब्जा हो गया। मुस्लिम लीग के आतंकियों ने लाहौर में रहने वाले हिंदुओं और सिखों को कत्लेआम किया। कितनी अजीब बात है ना कि जो भारतवासी हिंदू मुसलमान एक समय में अंग्रेजी को भारत से खदेड़ने के लिए उनसे लड़ रहे थे, वहीं भारतवासी अंग्रेजों के जाने की घोषणा के बाद आपस में ही लड़ने लगे। लड़ाई की वजह भी भारत के दो टुकड़े। जिस भारत को आज़ाद करने के लिए सबने साथ मिलकर जंग लड़ी, उसी भारत को आज़ाद करने के बाद भारत के सीने पर विभाजन की तकलीफदेह लकीरों को खींचा गया, जिसका दर्द आज भी है। इन लकीरों को खींचने का काम भले ही एक अंग्रेज का हो, लेकिन ये नापाक साजिश Hindustan की सरजमीन में जन्मे गद्दार में नेताओं की थी। आज हम आपको यह बताएंगे कि आखिर वो अंग्रेज था कौन जिसने भारत के नक्शे पर पेन से लाइनें खींच दी। जिस अंग्रेज ने भारत के नक्शे पर विभाजन रेखा खींची उसका नाम था Cyril Radcliffe. क्या आपको पता है कि इससे पहले रेडक्लिफ भारत कभी नहीं आए थे? वो पेशे से एक वकील हुआ करते थे। भारत के बीच में उस रेखा को खींचने के लिए उन्हें जल्दबाजी में भारत बुलाया गया था। भारत को विभाजित करने के लिए उन्हें यह जिम्मेदारी तो दे दी थी, लेकिन रेडक्लिफ को ना तो भारत के बारे में कुछ पता था, ना ही भारत के नक्शे के बारे में। ऐसे में खुद रेडक्लिफ के पसीने छूट गए थे और उन पर मोहम्मद अली जिन्ना का दबाव भी था कि वह जिन्ना की नाजायज़ बातों को भी माने। इसलिए विभाजन में Hindustan को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा और नए मुल्क पाकिस्तान को मुनाफा हुआ। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर इस विभाजन रेखा की जिम्मेदारी एक ऐसे इंसान को क्यों दी गई जिसे यहाँ के बारे में कुछ पता ही नहीं?
अंग्रेजों को जब यह समझ में आ गया कि वह लंबे समय तक भारत को गुलाम नहीं रख सकते, तो ब्रिटिश संसद ने भारत को आज़ाद करने की घोषणा हुई और भारत में मौजूद अंग्रेज अफसर और अंग्रेजी सेना जल्द से जल्द वापस ब्रिटेन जाना चाहती थी। इसके लिए ब्रिटिश सरकार जल्द से जल्द भारत को विभाजित करना चाहती थी। अंग्रेजों की योजना थी कि वह जाते जाते भारत भी टुकड़ों में बांट कर चले जाएं, जिससे भारत के लोग भविष्य में आपस में लड़ते रहें, क्योंकि अंग्रेजों को अपमानित होकर भारत छोड़कर जाना पड़ा था, इसलिए वह भारत को कभी ना भरने वाले जख्म देना चाहते थे, जिसने वह काफी हद तक सफल रहे। डिवाइड एंड रूल की अंग्रेजी नीति की वजह से आज भी भारत और पाकिस्तान आपस में लड़ रहे हैं और भारत के अंदर हिंदू मुसलमान भी आपस में लड़ रहे हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच विभाजन को जमीनी हकीकत पर उतारना कम समय में बेहद मुश्किल काम था, क्योंकि पूर्व पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान की सीमा रेखा को निर्धारित करना काफी कठिन था। यह कोई खेल नहीं था कि आज मैप पर लाइन खींची और, और कल उसे अपनी सहूलियत के हिसाब से मिटा दिया। जबकि रेडक्लिफ्स ने केवल हवाई जहाज से भारत को ऊपरी तौर पर देखा था, लेकिन ब्रिटिश सरकार के दबाव में उन्हें यह काम बेहद कम वक्त में करना पड़ा। खुद रेडक्लिफ्स ने इस बात को स्वीकार भी किया। आजादी के करीब दो दशक बाद भारत के स्वतंत्र पत्रकार कुलदीप नैयर को इंटरव्यू देते हुए रेडक्लिफ्स ने कहा था कि बहुत कम वक्त दिया था, इसलिए मेरा काम पर उंगली उठाया जाना ठीक नहीं है। अगर मुझे दो से तीन साल इस काम के लिए दिए गए होते तो यकीनन यह बेहतर ढंग से हुआ होता। यह बोले थे रेडक्लिफ्स कि जिन्होंने दो हफ्ते के अंदर एक मुस्लिम और एक हिंदू वकील की मदद से भारत के विभाजन की रेखा खींची। बहुत समय दूसरे कामों में खर्च हो गया। वास्तव में उन्हें कम समय मिला, इसलिए भारत और पाकिस्तान में जाने वाले बहुत से जनपदों और वहां की आबादी की जानकारी ना होने के बाद भी उन्होंने जल्दबाजी में विभाजन का प्रस्ताव बनाया और लागू कर दिया, जिसकी वजह से बहुत से हिंदू और सिख बाहुल्य इलाके पाकिस्तान के हिस्से में चले गए और वहां बड़े पैमाने पर हिंदू और सिखों का कत्लेआम हुआ। लाहौर शहर हिंदू और सिख व्यापारियों का गढ़ माना जाता था, जिसे पाकिस्तान के हिस्से में अंतिम पलों में सौंप दिया गया। लाहौर को भारत में शामिल करने की योजना बनाई गई थी, लेकिन माना जाता है कि जिन्ना के दबाव से रेडक्लिफ्स ने ऐसा किया। रेडक्लिफ्स और जिन्ना को पुरानी दोस्ती भी थी, जिसकी वजह से आरोप लगता है कि रेडक्लिफ्स ने विभाजन में जिन्ना की बात ज्यादा मानी और उपजाऊ जमीन और बहुत से महत्वपूर्ण इलाके भेदभाव तरीक पूर्ण तरीके से पाकिस्तान के हिस्से में दिए गए, जबकि वहां पर हिंदुओं और सिखों की बड़ी आबादी थी। जब रेडक्लिफ्स ने जल्दबाजी में बेतरतीब हुए बंटवारे के दौरान हुए हिंसा को देखा, उनका दिल पसीज गया और वो काफी दुखी हुए। इसी के चलते उन्होंने इस काम के बदले एक पैसा नहीं लिया। उन्होंने इसके बदले कोई भी रकम लेने से इनकार कर दिया, जबकि उस समय अंग्रेज सरकार ने विभाजन के लिए उन्हें चालीस हजार की बड़ी रकम की फीस के तौर पर देने का फैसला किया था।
उन्हें यह एहसास हुआ कि गलत फैसले की वजह से लगभग पंद्रह लाख लोगों का कत्लेआम हुआ। इस विभाजन रेखा को कोई तय करने के बाद वो अगले ही दिन भारत से निकल गए और फिर यह कभी वापस नहीं आए। तेरह, चौदह, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, यह वही रात थी जब भारत टूट गया। लाखों लोगों ने अपने परिवारों को खो दिया, घर खो दिए, लोगों को मारा गया, उनके घर जला दिए गए। महिलाओं और बच्चियों के साथ वो बेरहमी दिखाई गई जिसकी कल्पना करना भी नामुमकिन है। Bureau report, the Indian Opinion.